Hello dear students, welcome back to my study mate channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करने वाले हैं कार्यपत्रक 32 जो कि class 8 के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत इतिहास से दिनांक 1 दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल किया गया है और जिसका विषय है पाठ 9 राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 के दशक से 1947 तक। तो आज हम लोग इसको पढ़ेंगे और जानेंगे। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं। 1890 के दशक तक बहुत सारे लोग कांग्रेस के राजनीतिक तौर तरीकों पर सवाल खड़ा करने लगे थे। पंजाब और महाराष्ट्र में बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक और लाला लाजपत राय, यानी कि बाल गंगा बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक और लाला लाजपत राय, तो इनको शॉर्ट में बोलते हैं लाल बाल पाल, यानी कि लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल जैसे नेता परिवर्तनवादी उद्देश्य और पद्धतियों के अनुरूप काम करने लगे थे। उन्होंने निवेदन की राजनीति के लिए नरम पंथियों की आलोचना की और आत्मनिर्भरता तथा रचनात्मक कामों के महत्व पर जोर दिया। बाल गंगाधर तिलक ने नारा दिया कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण नारा था, बाल गंगाधर तिलक जी ने दिया था, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। बंगाल का बंटवारा, तो इसे देख लेते हैं जो कि 1905 में हुआ था। तो देखिए, वायसराय कर्जन ने 1905 में बंगाल का बंटवारा कर दिया। जो कर्जन था वायसराय, उसने 1905 में बंगाल का बंटवारा कर दिया। देखिए, पूर्वी बंगाल ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत था। बिहार और उड़ीसा के कुछ भाग भी उस समय बंगाल का हिस्सा थे। अंग्रेज़ों का कहना था कि प्रशासकीय सुविधा को ध्यान में रखते हुए बंटवारा करना जरूरी था। और इस प्रशासकीय सुविधा का मतलब क्या था, किसको सुविधा मिलने वाली थी? जाहिर है कि इसका ताल्लुक अंग्रेज अफसरों और व्यापारियों के फायदे से था, लेकिन सरकार ने गैर बंगाली इलाकों को अलग करने की बजाय <clears throat> उसके पूर्वी भाग को अलग करके असम में मिला दिया। पूर्वी बंगाल को अलग करने के पीछे अंग्रेज़ों का मुख्य उद्देश्य यह था कि बंगाली राजनेताओं के प्रभाव पर अंकुश लगाया जाए और बंगाली जनता को बांट दिया जाए।
जो अंग्रेज़ों ने बंगाल का विभाजन किया था उसके पीछे मेन मकसद यही था कि बंगाली जो राजनेता थे उनके प्रभाव को कम किया जाए, अंकुश लगाया जाए और बंगाली जो जनता है उसको बांट दिया जाए। तो ये बंगाल विभाजन के अंतर्गत हम लोगों ने देखा कि कर्जन के द्वारा 1905 में किया गया था। अब आगे है स्वदेशी आंदोलन। देखिए, विभाजन से देश भर में गुस्से की लहर फैल गई। ये जो स्वदेशी आंदोलन था बंगाल विभाजन के जस्ट बाद ही शुरू हुआ था। तो जब बंगाल का विभाजन हुआ उसके बाद क्या हुआ कि देश भर में गुस्से की लहर फैल गई। मध्यम मार्गीय और आमूल परिवर्तनवादी कांग्रेस के सभी दलों ने इसका विरोध किया। इससे जो संघर्ष उपजा उसे स्वदेशी आंदोलन के नाम से जाना जाता है। ब्रिटिश शासन का विरोध किया गया, विशाल जनसभाओं का आयोजन किया गया और जुलूस निकाले गए। ब्रिटिश शासन का विरोध किया गया और जुलूस निकाले गए। देखिए, स्वयं सहायता स्वदेशी उद्यमों, राष्ट्रीय शिक्षा और भारतीय भाषा के उपयोग को बढ़ावा दिया गया। यह आंदोलन बंगाल में सबसे ताकतवर था, परंतु अन्य इलाकों में भी इसकी भारी अनुगूंज सुनाई दी। मतलब इसका प्रभाव बाहरी क्षेत्रों पर भी दिखाई दिया और आंध्र के डेल्टा इलाकों में इसे वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता था। जो आंध्र प्रदेश का एरिया था उधर इसको वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता था। किस आंदोलन को? स्वदेशी आंदोलन को। कुछ लोग ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए क्रांतिकारी हिस्सा के समर्थन थे। मतलब कुछ लोग ये भी चाहते थे कि अगर अंग्रेज़ों को हराना है, ठीक है, तो हमें क्रांतिकारी बनना पड़ेगा, हिंसा का सहारा लेना पड़ेगा। कुछ अन्य महत्वपूर्ण घटनाएँ देखिए, इसमें है 1906 ढाका में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का गठन किया गया। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का गठन 1906 में किया गया, ढाका यानी कि पाकिस्तान, ढाका ढाका यानी कि बांग्लादेश में, ठीक है। दूसरा है 1907 कांग्रेस मध्यम मार्गी और आमूल परिवर्तनवादी दो धड़ों में विभाजित हो गई। देखिए, इसमें जो कांग्रेस थी वो 1907 में दो भागों में विभाजित हो गई थी। और देखिए बेटा, जो यहाँ पे 1906 में क्या हुआ था कि मुस्लिम लीग का गठन किया गया था, जिसका नाम था पूरा ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, जो कि पूर्वी पाकिस्तान, जिसको हम बोल, जो बाद में क्या हो गया था, जब विभाजन हुआ तो पूर्वी पाकिस्तान हो गया, तो उसको <clears throat> उस समय क्या हुआ कि देखिए बंगाल का विभाजन हुआ, पश्चिमी बंगाल और पूर्वी बंगाल। तो पूर्वी बंगाल के अंतर्गत ये ढाका का एरिया था। और दूसरा चीज़ है 1907 में तो इसमें क्या हुआ कि जो कांग्रेस थी वो दो भागों में बट गई और 1909 में परिषदों में मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचिका की व्यवस्था की गई। ठीक है, मुसलमानों के लिए अलग चुनाव निर्वाचन की व्यवस्था की गई 1909 में। और देखिए 1915 में कांग्रेस के दोनों खेमों में एकता आ गई, जो 1907 में बट गई थी 1915 में फिर से एक हो गई। और 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग में लखनऊ में समझौता होता है। 1916 में कांग्रेस का मुस्लिम लीग के साथ समझौता होता है लखनऊ में। तो बच्चों आज की इस वर्कशीट से रिलेटेड कुल चार प्रश्न हैं, तो आइए उन सभी चार प्रश्नों के उत्तर हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो पहला प्रश्न है, कांग्रेस के नरमपंथियों की आलोचना क्यों होने लगी? तो बच्चों इसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे, निवेदन की राजनीति के लिए नरमपंथियों की आलोचना की गई और आत्मनिर्भरता तथा रचनात्मक कार्यों के महत्व पर जोर दिया गया। नेक्स्ट है, बंगाल के विभाजन के पीछे अंग्रेजों की वास्तविक मंशा क्या थी? तो बच्चों इसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे कि बंगाली राजनेताओं के प्रभाव पर अंकुश लगाया जाए और बंगाली जनता को बांट दिया जाए, यानी कि फूट डालो और शासन करो की नीति थी। नेक्स्ट है, स्वदेशी आंदोलन में अंग्रेजों का विरोध किस प्रकार किया गया? तो बच्चों इसमें हम लिखेंगे कि स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन में आंदोलनकारियों ने विदेशी वस्त्रों की होली जलाई तथा अंग्रेज सरकार के समक्ष अपना विरोध प्रकट किया और ब्रिटिश सरकार ने इस आंदोलन को दबाने के लिए दमन नीति का सहारा लिया। इस तरीके से तीसरा प्रश्न पूर्ण हो जाएगा। और जो लास्ट प्रश्न है, बाल गंगाधर तिलक का प्रसिद्ध नारा है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। उनकी सा जो नारे की तरह आप भी एक जो है नारा लिखिए। तो जैसे मैंने एक नारा लिखा है, तिरंगा है हमारा मान, कभी ना मिटने देंगे इसकी शान। तो बच्चों आप भी इसी तरीके से एक जो है नारा तैयार करेंगे और आप जो भी नारा तैयार करें उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।
मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से बच्चों आज की ये वर्कशीट आपकी कंप्लीट होती है। I hope video आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.